हालो स्टूडेंट्स आज हम लोगों ने जो लाइबरेरियन का युनिट 5 का टेस्ट किया है उस टेस्ट की एनालेसिस जो है अभी हम लोग यहां पर आरंब करेंगे करना उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा बता दूँ कि थोड़ा सा टाइमिंग में जो है मैंने शफलिंग क बीश में जिसमें वो युनिट 5 की कुछ क्वेस्टिन्स जो है वो स्टूडेंट्स को कराना चाह रहे थे एक्जाम से जस्ट पहले तो मुझे लगा आप लोगों के लिए यह बेनिफिशल होगा क्योंकि एक्जाम से जस्ट पहले जो टेस्ट और जो कंटेंट प्रोवाइ हुए हैं तो यह 20 क्वेस्टिन जो आपके कंप्यूटर से रिलेटेट आते हैं उनमें कुछ न कुछ आपको बेनिफिट मिल जाए इस वज़े से मैंने जो टेस्ट का टाइमिंग रखा था वो 11 बज़े से लेके 5 बज़े तक रखा था कि अगर आप उनकी क्लास भी अटें हैं तो स्टुडेंट्स की पॉफॉर्मेंस यहां पर जो है वो कुछ सही नजर आई है मैं बात करती हो ओल इंडिया मॉक टेस्ट नंबर 16 की यह देखिए लाइब्रेरियन ओल इंडिया फॉल मॉक टेस्ट 16 जो है यह हमारा पेपर जो है आज हुआ है आज यानि कि 14 सितंब को ग्यारा बजे से लेकर के पांच बजे शाम तक इसके करने का टाइमिंग था अगर मैं एवरेज जो है वो मार्क्स की बात करूँ एवरेज स्कोर की बात करूँ कि आज आप लोगों ने क्या गेन किया है तो 300 में से 136 नंबर जो है वो एवरेज स्कोर आया है जो कि मतलब अगर मैं ध्यान दू कि पांच दिन बाद आपका एक्जाम है और एक्जाम से पहले ये स्कोर आ रहा है तो ये सटिस्फेक्री मार्क्स जो है ये नहीं है ये मार्क्स नहीं होने चाहिए थे बटी आये हैं दो सो पचीस स्टुडेंट्स ने जो है वो टोटल एक्जाम को द लिया है किते स्टुडेंट्स में से 7347 में से अवरेज बी ग्रेड है जो कि हमेशा आया एक्जी विज्वल न तो आप ए में घुसते हैं आप दो सी में घुसते हैं बी घुट हमेशा लेकर आते हैं और 41 मिनिट जो है आपने एवरेसट टाइम लिया है इस टेस्ट को करने के लिए अगर हम rank के हिसाब से देखें तो rank 1 जो है इस बार काफी कम आये हैं ये जो grade A है ये बहुत कम है grade B वाले students जो है वो ज्यादा है grade C थोड़े से B से कम है grade D उससे कम है grade E भी है और F वाले तो सच में बहुत ज्यादा है आप लोगों को computer से या तो interest नहीं है या फिर नमज में नहीं आता है केवल और केवल मतलब library का paper आप देने जा रहे हैं तो पूरा focused आप लोगों ने केवल जो है वो library के जो चार unit है ना उसमें जोग के रख रखाया आपने जो कि literally बहुत गलत है बहुत ही ज्यादा गलत है वो जो चार unit है आपके वो 80 नंबर के हैं और अगर मैं बात करूँ तो जी के आपका जो है राजस्थान जी के जो history और geography है और computer मिला करके बात करूँ तो यहाँ पे 70 नंबर की बात है तो 80 नंबर के लिए तो आप पूरे के पूरे तरीके से जो है वो devoted हुए जा रहे है और इन 70 नंबर की जो है आपको कोई परवाह ही नहीं है तो ऐसे तो exam होगा नहीं नए exam तो इन दोनों को मिला करके होगा जिनके इन दोनों को मिला करके marks अच्छे आ रहे होंगे selection तो उसका होगा ना किवल यह अपने को करके रखने से जो है थोड़ी ना selection हो जाएगा तो अभी तो आप आप लोग के पास समय भी नहीं है कि मैं आप लोगों को यह चीज़ बोलों कि आप यह भी पढ़िये वो भी पढ़िये इस पज़े से मैंने जो schedule बनाया था उस schedule के अंदर मैंने सब चीज़ों को डाला था कि आप सब चीज़े साथ में लेकर के चलें आप उसमें कहीं से भी किसी भी तरीके की चूक की गुन की पेपर की जो quality थी पेपर का जो approach था और जो पेपर बनाया गया है वो बहुत जादा tough भी नहीं है और बहुत जादा easy भी नहीं था वो बिलकुल आपके जो exam में जो question आने चाहिए जो आपका standard है exam का जो उसकी approach है उसकी according ही बना हुआ था बैरहल चलिए हम लोग discuss करते हैं आज मैंने open कर रखा है आज मैं नीचे से जो है वो announcement करने वाली हूँ नीचे से in the sense की minus mark से हम start करेंगे और top rank तक जाएंगे आप यहां पे मेरे पास result के अंदर देख रहे होंगे नाम आ रहा है marks आ रहा है और उनकी grading आ रही है तो मैं one by one जो है वो नाम announce करते जाओंगी तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि किसके बाद किसका नाम है उसके according आप जो है वो ranking देख सकते हैं ठीक है जीते हिंद्र सिंग राओ उसके बाद है रौनक गुजर रितु शेखावत हार्दिक जोशी सियाराम महरा यह मजा नहीं आ रहा है actually ranking तो top से ही लेने में मजा आती अधर्वाइस मजा नहीं आएगा ठीक है चलिए मैं top ranker कि अगर मैं बात करू तो हमारे पास जो top ranker है कमल किशोर यह एक नया नाम आजर चनाक से जो है वो हमारे सामने आया है 286 नंबर के साथ यह A grade पे हैं दूसरे पर बात करू तो रेनू चौदरी है 274 नंबर लेकर के यह भी A grade पे है और तीसरा जो है वो इंदराज 261 नंबर लेकर के तो यह हमारे जो है वो top scorer है यह first है यह second है और यह third है चीक है ना कमल first है रेनू second है इंदराज third है तो यह हमारे top three rankers है उसके बाद के मैं आपको बताते चल रही हूँ और यह किसी का नाम है 15 पूजा 16 भुवी 17 आगे बढ़ते हैं हम भुवी के बाद अनिल डागूर 17 हरी मोहन सैनी 18 मदू मित्रा 19 सुरेंद्र 20 पीके यादो 21 हित्वी 22 सुरेश 23 अजे शर्मा 24 नौरंगी 25 दीपक 26 किशन मेना 27 श्याम 28 हमेंद्र 29 रामजाट 30 सुमन शेखावत 31 सुरेश कुमार 32 विनोच शर्मा 33 सुमन 34 विजय 35 सवरी राम 36 प्रकास 37 दिल्खुष 38 प्रियंका जांगिर 39 शंता 40 मुकेश 41 अशोक कुमार 42 विरेंद्र 43 सुरेश पल 44 मुक्तार 45 रंजिना 46 लोकेश 47 प्रभा 48 सुरेश 49 पावनस्वामी 50 सुनिता गुस्वामी 51 मोहन 52 कांता 53 दीपक 54 बजरंग 55 वित्रा 56 कविता 57 गितेश 58 अजे 59 विनोट 60 प्रियंका 61 विक्रम 62 अनुराग 63 सुरेश 63 कमलेश 64 जगदीश पाटिदार 65 दिनेश 66 शिवाने 67 लोकेश 68 रवी 69 रोशनी 70 मिलन 71 बल्विंद्र 72 विंदू 73 कमलेश यादो 74 कमलेश कुमार मिना 75 अशोक कुमार 76 दिपेश 77 नेहलता 78 प्रकास 79 ऊशा मिना 80 अनन्या 81 मुकेश मिना 82 अमित 83 सुनेल चौदरी 84 जीत 85 सोनिया 86 मयूर 87 महेंद्र दोगिवाल 88 गोरो 89 ऐसके चौदरी 90 कुसूम 91 शावन विष्णोई 92 गनेश 93 सतनाम 94 रनवी 95 अजीत कुमार 96 रोकी 97 मनेश 98 अनीता शर्मा 99 और मनोज कुमार मिना 100 पे हैं ठीक है यहां तक हम लोगों ने देखा मनोज कुमार मिना तक यह क्या है हमारे चौब जो 100 रैंक वाले लोग जो हैं वो हैं नेक्स्ट इसके आगया आते हैं मनोज कुमार मिना के बाद 100 के बाद चलिए जोगर आमजी 101, मुकेश 102, राकेश 103, संगीता 104, राकेश अगेन 105, बनवारी लाल 106, मुकेश कुमार सैने 107, अमर 108, मनोज 109, सीमा कुमारी 110, लोकेंदर शिंग 111, आनन्द 112, भावना 113, आकांचा 114, गौरोटाक 115, रेनू दलाल 116, सरीता 117, नरेश 118, कैलाश 119, करं सिंग 120, निरेज इंदोलिया 121, मयंग दवे 122, रामनिवास 123, शोभा 124, कुमार सुनेल 125, अमित 126, राजबाला 127, राजेंदर कुमार स्वामी 128, सुमन 129, राजपाल 130, राम 131, लखन सिंग 122, मोनिका शर्मा 133, मनीशा पारिख 134, प्रेम डांगी 135, शिवानी 136, रभी 137, राजुराम 138, पूजा जाला 149, शारुखान 144, सिया 141, किरोरिलाल 142, रामकिशोर 143, आशा चोधरी 144, अंजली चोधरी 145, महेश 146, पूजा 147, इंदरा धायल 148, जतिन 149, अंचराज 150, तुलसी शर्माए 151, जैश्री श्याम 152, अनिल चोधरी 133, टीकम 154, ने 155, महेश 156, परवत 157, सुरेश विष्नवी 188, जागरिती 169, जोटसना 166, इंदरा भीम 161, मनिशा शर्मा 162, परमेश्वर 163, जितेंद्र 164, जग्दीश 165, नानू 166, कुसुम इंदॉलिया, I don't know क्या है ये, कुसुम 177, अनुरादा दवे 168, भेरू 179, मन्जू 170, गीता 171, नवल 172, श्यामशिक्षेखावत 173, शंता 174, पंकज 175, नीशा 176, राजू 177, सुगना 178, मनीशा 189, मेगराज 188, प्रतिभाः 181, कुल्दीप 182, अरुना 183, पवन 184, मिनाक्षी 185, अक्षे 186, महेश 187, सोनू 188, राम दयाल 100, नवासी, नरेंद्र चौदरी 190, अनू 191, कर्मा 102, अनीता 193, किरन 194, नेर्जा 195, रमेश 196, सुरेश 197, अजय कुमार 198, पुष्पा 199, रितू 100, ठीक है, 100 तक रितू तक यह हमारे लगभग E grade जो है, वो आ रहे हैं, ठीक है, 200 तक हम लोग हो गए हैं, रितू तक, कौशल मेना 201, महिंदर जाठ 202, सुनेल विश्नुई 203, हिमान्शु 204, सनी 205, मोतीलाल 206, गिर्राज 207, दाउद 208, आई डोंट नो, दाउद आउद आपको क्या हो गया इस पेपर में, 208, रेंग प्या आप आ रहे हैं, 16 नंबर ला रहे हैं, जस्ट एक्जाम से पहले, इस नोट एक्सेप्टिबल एट आल, सतीश 209, प्रभाद 210, हितेंद्र 211, समता 212, रिशव 213, रेखा 214, देवराम 215, महेंद्र 216, राजकुमार 217, इंद्रजीट 218, सियाराम 219, हार्दिक 220, रितु 221, रौनक गोजर 222, और जितेंद्र सिंग राओ 223, ठीक है, 225 बच्चे हैं, अब दो बच्चों की लिस्ट कहां गई, I don't know, तो ये जो है, आप लोगों का जो है, ये रैंक का जो है, वो मैंने एक्स्प्लेनेशन कर दिया, कुछ बाते मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ, उसको आप लोग थोड़ा सा धिहान में रखिए, जित 225 बच्चे हैं, अब दिया कंवे इन एक बताना चाहिती है पर लोग, तो ये पर दो बज़ते हैं, गजते हैं, आप लोगों को बन Adaptory Urban ši, शैनती से करेंव में ठातन हूँ, ये भी पर एक लिए ठीच है। जबकि उनके बहुत सारे messages ऐसे भी आते हैं कि ये question गलत है, वो question गलत है, कहां से उठा लेते हो, ये कर लेते हो, वो कर लेते हो, फिर phone करके clarify भी करते हैं, फिर उनको ये कहा जाता है कि ये question हमने उठाये हैं, तो आगे से ही गलती होगी, and literally वो लोग इतना अनाप्शना बोलत ये काम है, और नहीं तो library के किसी teacher के द्वारा ये काम किये जा रहा है, जिससे मैं आप लोगों को ये test ना कराऊं, और उनकी, उनका वर्चस वो बढ़े, मुझे नहीं पता लोग क्या सोचते, क्या करते हैं, बट मैंने कोशिश की, कि मैं अपने कारियों में, मैं आप लगाना है, आप लगा लें, आप अच्छे तरीके से paper कीजिए, बस भगवान करें कि आप जितने भी लोग हैं, जिनको जरुरत है, जो लोग active हैं, और जो लोग इस post को deserve करते हैं, वो सभी लोग select होएं, तो मेरी शुब कामना है आप लोगों के साथ है, आप लोगों टेस paper जो है, वो unit 1 का paid जो है, वो store पे डाला हुआ था, जिसकी costing 300 रुपए थी, मैं उसको बिल्कुल minimum price पे ला रही हूँ, उसके minimum price का, जो है, वो 10 रुपीस का, जो है, वो code किया हुआ है, तो मैं उसकी pricing अभी जो है, वो 10 रुपीस कर देती हूँ, तो आज और कल के लिए, जो आप वो purchase कर सकते हैं, store पे जाकर के, तो 10 रुपे की costing कोई बहुत जादा नहीं है, और प्लीज इसके लिए आप मुझे phone नहीं कीजेगा, ना message कीजेगा, कि आप गरीब है, मैं अमीर हूँ, तो ये सब किसा मत रखिएगा, exam से पहले अगर आपको जरुवत है, तो आप 10 र लिजे, नहीं तो कोई बात ने, इतने सारे free के test series है, आपके PDF आपके पास वो पड़े हैं, इन सब को भी अगर आप revise करते हैं, तो मुझे लगता है आपकी तयारी बेटर होगी, so आप keep it up तयारी कीजे, और जो full mock test का schedule मैंने दो शायद आपको डाल रखा है, वो मैं नहीं क कभी भी आप मुझे call कर सकते हैं, thank you so much, bye.